नमस्कार, True Legal Assist के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरे एक दर्शक ने सवाल पूछा है कि अगर कोई कंपनी बिना सैलरी दिए टर्मिनेट कर दे अपने एम्प्लॉय को तो क्या करें। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि कोई कंपनी अगर अपने एम्प्लॉय को बिना सैलरी दिए टर्मिनेट कर रही है तो ये सीधे सीधे Labor Law का वायलेशन है। कोई भी कंपनी ऐसा नहीं कर सकती। लेकिन जब आप किसी कंपनी को ज्वाइन करते हैं तो आप एग्रीमेंट को साइन करते हैं और उस एग्रीमेंट में लिखा होता है कि कब माना जाएगा कि आप कंपनी के एम्प्लॉई हैं और कब माना जाएगा कि आप कंपनी के एम्प्लॉई नहीं हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि आजकल तो ज़्यादातर लोग जो जॉब करते हैं वो बिना किसी पेपर साइन किए हुए ही जॉब करने लगते हैं और वो एज अ एम्प्लॉय भी काम नहीं करते, बट फिर भी अटेंडेंस तो सभी ऑफिस में होता ही होता है। अगर आप किसी ऑफिस में जा रहे हैं, रोज़ रोज़ आप अटेंडेंस लगा रहे हैं, आपके चेक इन और चेक आउट दोनों का टाइमिंग मेंशन होता है, तो माना जाएगा कि आप वहां के एम्प्लॉय हैं। अब सवाल यह है कि बिना सैलरी दिए टर्मिनेट कर दिया, जैसे कंपनी का रूल ये हो कि चार दिन तक अगर आप बिना बताए आप गायब रहते हैं, आप ड्यूटी ज्वाइन नहीं करते हैं, तो वो आपको टर्मिनेट कर सकते हैं और उसमें आपकी सैलरी को भी होल्ड कर सकते हैं, आपके पैसे को भी रोक सकते हैं। अगर आपने इस तरह का कोई वायलेशन किया है तो यह आपके खिलाफ जाता है, लेकिन बेवजह केवल परफॉर्मेंस के बेसिस पे पैसे रोक करके नहीं रख सकते। अगर कंपनी ने आपको टर्मिनेट किया है तो आपके पास लीगल राइट ये है कि आप कंपनी को सबसे पहले Email कीजिए, पूरे घटना का विवरण दीजिए और उनसे पैसे की मांग कीजिए। अगर वो पैसे देने से मना करते हैं तो दूसरा स्टेप आपके पास ये है कि आप लेबर कोर्ट में जा सकते हैं, लेकिन लेबर कोर्ट में जाने से पहले आप उनको लीगल नोटिस भी भेज सकते हैं। लीगल नोटिस भेज करके उनसे पैसे की मांग कर सकते हैं और यह कह सकते हैं कि अगर आपने पैसे नहीं दिए तो आप लेबर कोर्ट में चले जाएंगे। अगर कंपनी समझदार होगी तो आपके पैसे दे देगी। अगर कंपनी फिर भी इमेच्योरिटी के साथ आपके मैटर को हैंडल कर रही है और पैसे नहीं दे रही है तो आप पता लगाइए कि आपकी कंपनी क्या वास्तव में कंपनी है, प्रोप्राइटरशिप है, पार्टनरशिप है, क्या है, जो भी उसका एक स्टेटस हो उसके हिसाब से उसके खिलाफ एडवोकेट से बात करके केस फाइल कर दीजिए। आपके पैसे की रिकवरी भी होगी, कंपनी से कॉम्पनसेशन भी मिलेगा और पूरी तरह से जो आपके साथ इनजस्टिस हुआ है वह जस्टिस होगा। Thank you so much for watching this video.